फ्रेंड्स, मेरे चैनल Ajij math teaching में आप सभी का फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि एक क्विंटल में कितना kilogram होता है, ये आपका क्या इसमें होगा, unitconversion होगा। ठीक है, इस वीडियो में हम unitconversion करने वाले हैं कि एक क्विंटल जो होता है कितना kilogram के बराबर होता है। दोस्तों, आप लोग जानते होंगे कि जो क्विंटल है क्या है, जो कि तौलने की क्या है, एक इकाई है, मापन है। जैसे कि कोई जैसे चावल हो या फिर गेहूं हो या फिर छड़ हो या फिर कोई लोहा हो या फिर बालू, यानी अलग-अलग चीज़ जो होती है जो कि तौलने की क्या है, एक इकाई होती है जो बड़ी क्वांटिटी के लिए मानी जाती है। तो इसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जो एक कुंटल होता है ये कितने kilogram के बराबर होता है, तो इसी को हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लेना है, वीडियो पसंद वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं सिंपल से कि एक कुंटल जो होता है कितने kilogram के बराबर होता है। जो एक कुंटल होता है कितना होता है, सौ किलो, कितना, सौ kilogram के बराबर होता है। सौ kilogram समझ रहे हैं आप। जैसे कि आपका एक kilogram जो होता है कितने बराबर होता है, एक kilogram बराबर क्या होता है, एक हज़ार ग्राम होता है। ठीक है, एक kilogram हमारा कितना होता है, एक हज़ार ग्राम होता है। ठीक, जस्ट वैसे ही जो एक कुंटल होता है आपका सौ kilogram के बराबर होता है। सौ kilogram समझ रहे हैं आप कि एक एक किलो जो होता है सौ बार, सौ बार तो क्या हो जाएगा आपका सौ kilogram. जब सौ kilogram हो जाएगा तो आपका क्या हो जाएगा, एक कुंटल कहलाएगा। अगर ऐसे बात करेंगे कि एक कुंटल में कितना, जैसे ये सौ kilogram है, जो कि यहाँ पर जैसे पसेरी है, इसको हम क्या बोल सकते हैं, इसको हम बीस पसेरी भी बोल सकते हैं। कैसे, जैसे कि एक पसेरी बराबर क्या होता है, जो कि देखो देहात की भाषा में है, एक पसेरी बराबर क्या होता है, पाँच kilogram होता है। ठीक है, कितना, पाँच kilogram होता है एक पसेरी बराबर। ठीक, तो इसी को हम अगर सौ kilogram है तो इसको हम पसेरी में बात करेंगे तो कितना हो जाएगा, ठीक है, तो सौ में पाँच का भाग दे देंगे। जब हम सौ कम में पाँच का भाग देंगे, ध्यान देखिए, जब सौ में पाँच के भाग देंगे तो कितना होगा, पाँच दूनी के दस और बीस, ये बीस बार में कट गया, तो यानी कि एक कुंटल बराबर कितना होता है, बीस पसेरी। तो हम इसको बोल सकते हैं कि बीस पसेरी, एक कुंटल में बीस पसेरी होता है, एक कुंटल बराबर सौ kilogram होता है, और एक कुंटल बराबर कितना, मन, मन की बात करेंगे तो अलग अलग क्वांटिटी आ जाती है, लेकिन इस बार में सिर्फ यही बताना था कि ये जो एक कुंटल होता है आपका सौ kilogram के बराबर होती है। ठीक, kilogram को केजी भी शॉर्टकट में बोल सकते हैं। उसके बाद एक जो कि इस एक कुंटल में बीस पसेरी होती है। ठीक है, तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। I hope आप समझ गए होंगे मेरे कहने का मतलब। अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया सब्सक्राइब कर लेना। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में।